दो न्यूट्रॉन स्टार्स की टक्कर स्वाभाविक रूप से मैग्नेटिक स्ट्रक्चर का उत्पादन करती है, जो शॉर्ट जीआरबी से जुड़े हाई स्पीड पार्टिकल जेट्स को पावर देती है। हमने हमारी पिछले वीडियो में gamma ray burst क्या होती है और उनके पहले type long duration gamma rays के बारे में जाना था, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। लगभग दो सेकंड से भी कम समय वाली घटनाओं को शॉर्ट gamma ray burst कहा जाता है, जो लगभग 30 परसेंट gamma ray burst के लिए जिम्मेदार है। लेकिन 2005 तक किसी भी शॉर्ट gamma रेज से कोई भी आफ्टर ग्लो का सफलतापूर्वक पता नहीं चल पाया था और उनकी उत्पत्ति के बारे में बहुत कम जानकारी थी। हालांकि अब हम ये जानते हैं कि दो न्यूट्रॉन स्टार्स की टक्कर स्वाभाविक रूप से मैग्नेटिक स्ट्रक्चर का उत्पादन करती है, जो शॉर्ट gamma ray burst से जुड़े हाई स्पीड पार्टिकल जेट्स को पावर देती है। इस बात के पुख्ता सबूत ये हैं कि कुछ short duration gamma ray burst उन सिस्टम में होते हैं जिनमें किसी तारे का निर्माण नहीं होता और कोई विशाल तारे नहीं होते, जैसे कि एलिप्टिकल गैलेक्सीज और गैलेक्सी हैलोज। सबसे शॉर्ट ड्यूरेशन की gamma ray burst की उत्पत्ति के लिए एक पॉपुलर थ्योरी दो न्यूट्रॉन स्टार्स से युक्त एक बाइनरी सिस्टम का कॉम्बिनेशन है। इस मॉडल के हिसाब से बाइनरी में दो स्टार्स धीरे धीरे एक दूसरे की ओर स्पाइरल होते हैं, क्योंकि ग्रेविटेशनल रेडिएशन टाइडल फोर्स तक ऊर्जा जारी करता है, जिससे अचानक न्यूट्रॉन स्टार्स टूट जाते हैं और वे एक ही ब्लैक होल में ढह जाते हैं। नए ब्लैक होल में किसी चीज़ के प्रवेश से एक एक्रीशन डिस्क उत्पन्न होती है और कोलैप्सर मॉडल के अनुरूप ऊर्जा का विस्फोट होता है। Short duration gamma ray burst को समझने के लिए अन्य कई मॉडल भी हैं, जिनमें न्यूट्रॉन स्टार और ब्लैक होल का कॉम्बिनेशन, न्यूट्रॉन स्टार का एक्रीशन इंक्लूडेड कोलैप्स या प्री मॉड्यूल ब्लैक होल का इवेपोरेशन शामिल है। हालांकि space में ऐसी कई चीज़ें हैं जो आज भी रहस्यों से भरी हुई हैं और हमारे साइंटिस्ट उन्हें आज भी समझने की लगातार कोशिश कर रहे हैं और हम यह सभी जानकारियाँ आप तक पहुँचाते रहेंगे। ऐसी ही वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएँ। धन्यवाद।